जनपद में नदियों के जलस्तर में लगातार बढ़ोत्री हो रही है जिसके संबंद में एडियम फाइनस राजेश कुमार सिख ने बताया कि जनपद में नदियों का जलस्तर लगातार बढ़ रहा है तथा अभी तक 125 गाउं बार से प्रभावी थें उन्होंने कहा बारिश अभी भी हो रही है तथा आगे कुछ दिनों तक बारिश के आसार है उन्होंने कहा बार से निपटने के लिए जिरा प्रशाशन की तैयारी पूरी है बार से ग्रसित गाउं में रहा समगरी का वित्रण हो रहा है तथा गाउं में नाव लगाया गया है उन्होंने कहा हर सार वार से जनपद में 250 गाउं प्रभावित होते हैं उन्होंने कहा अगले कुछ दिनों तक बारिश की संभावना है इस संबंद में गोरगपुर नीव से बात करती हुए एडियम फाइनेंस राजेश कुमार सिंग ने कहा यह पियो जडियो परोपँ़ मेंजिना 강 उन्हपल इड़की हो र vårनकावना ने करे लो ने प्हंती हुआ हो प्याएश की फडि़तो isto इटया की संभावना हो जय项 झाल-इडरे कंदा सिंगियो कहा rhoi हम दाऻे संपयों इस प्याएशाएशा से लफ़तों वह बग आपकर जाइडा है 俺 एक करना? नदियों का जलिस्तर जन्पत में बढ़ रहा है और अब तक हमारे 125 गाउं प्रभावित हो गए हैं और वर्सा अभी भी हो रही है और अधिक गाउं प्रभावित होने की संभावना है हमारी तयारी पूरी है रहात सामगरी हमारे पास है जिसका वित्रन हो रहा है नामें लगी हुई है और गुरकपुर में लगभग 200 गाउं प्रभावित होते हैं प्रतेक वर्स की वर्सा में यहां हमारे पास दो बड़ी बड़ी नदियां है लेकिन हमारी तैयारी पूरी है कहीं से कोई अपरी घटना की सूचना नहीं है हम लोग पूरी तरह से तैयार है बचाओ रहात कारे के लिए बारिस की संभावना तो अभी लग रही है कि बारिस भी आगे और होगी